हाँ जी, नमस्कार, जय हिंद। आप सभी का RAJASTHAN CLASSES के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर बहुत बहुत वेलकम है। दोस्तों, मैं आदर्श कुमावत आप सभी के लिए आज लेकर आया हूं करंट अफेयर्स, जो कि किसके लिए है, कौन से एग्जाम के लिए स्पेशली है, तो वनरक्षक एग्जाम के लिए स्पेशल है। ठीक है, 11 दिसंबर यानी कि कल आपके लिए एग्जाम होने वाला है और जो भी भाई बहनें इस एग्जाम में शामिल होने जा रहे हैं उन सभी को ऑल दी बेस्ट हमारी तरफ से। आप आत्मविश्वास के साथ पेपर देंगे और जो सवाल आपको आ रहे हो वही सवालों पर टिक लगाई यानी कि अटेंड करिएगा। तो चलिए दोस्तों, परीक्षा हेतु संभावित प्रश्न जो कि करंट अफेयर्स के, ये करंट अफेयर्स की मैं क्लास दे रहा हूँ, इसमें सुपर फास्ट रहेगा, only A B C D में जवाब रहेगा आपके सामने। ठीक है, मैं विस्तृत जानकारी बिल्कुल भी नहीं देने वाला, जहां तक मुझे लगता है कि ये महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसीलिए महत्वपूर्णता दिखाते हुए हम लोग इसको कवर करेंगे। आपको इसकी पीडीएफ दोस्तों कहां पर मिलेगी, दुनियापुर डॉट कॉम पर मिलेगी। अगर आप लोग गूगल पर जाकर लिखते हैं दुनियापुर डॉट कॉम तो आपको ये करंट अफेयर्स की पीडीएफ मिल जाएगी। मैं आपको ऑलरेडी दे चुका हूं, अगर आपने नहीं देखी तो जरूर देखना। दुनियापुर डॉट कॉम में जाकर लेटेस्ट पोस्ट पर क्लिक करोगे तो 100% आपको ये पीडीएफ मिल जाएगी। ठीक है, तो आज का पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है और हो सके तो आप लोग साथ साथ में आंसर दे सकते हैं, अगर ना तो भी कोई बात नहीं। ठीक है, आप इस क्लास के आखिर तक जुड़े रहेंगे। ऑपरेशन संबल जो है ना कहाँ से आरंभ हुआ, ये आपसे सवाल किया जा रहा है, तो राइट आंसर होगा इसका जयपुर। ऑपरेशन संबल जो है जयपुर से प्रारंभ हुआ था। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में कैक्टस गार्डन कहाँ पर लगाया गया? तो राजस्थान के अंदर कैक्टस गार्डन कुलधरा में लगाया गया और कुलधरा जो है आपका जैसलमेर में पड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है और पूछा जा रहा है, झालावाड़ में स्वयं सहायता समूह द्वारा उत्पादित शहद के लिए ब्रांड नेम क्या है, ये आपसे सवाल किया जा रहा है। आ, तो इसका राइट आंसर आप सभी का हो जाएगा मधुसखी, यानी कि ऑप्शन बी आपका लॉक हो जाएगा। इस प्रकार के प्रश्नों पर जरूर कमेंट कर लीजिएगा। मैं सुपर फास्ट रखूंगा आपके सामने क्योंकि आप अपने तरीके से भी तैयारी कर रहे होंगे, इसीलिए ये सुपर फास्ट रहा है। आपके समय में से मैं समय निकाल रहा हूँ, यानी कि मैं समय ले रहा हूँ आपका और आप समय दे रहे हैं, तो आपके लिए बेहतर करने का प्रयास किया जा रहा है। ई नाम मंदी पोर्टल से मंडी पोर्टल से जुड़ने वाली राज्य की प्रथम मंडी कौन सी है? ई नाम मंडी से जुड़ने वाली पहली मंडी राज्य की वो है रामगंज मंडी। और दोस्तों रामगंज मंडी कहाँ पर स्थित है? ये आपके कोटा जिले में स्थित है रामगंज मंडी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राज्य में झींगा उत्पादन में अग्रणी देखते हुए मत्स्य विभाग का कार्यालय कहाँ खोला जाएगा? राज्य में झींगा उत्पादन में अग्रणी देखते हुए मत्स्य विभाग का कार्यालय कहाँ खोला जाएगा? तो ये चूरू जिले में खोला जाएगा, यानी ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जैविकी कृषि अनुसंधान केंद्र जो कि कहां पर खोला गया, जिसका नाम है श्री राम शांतायक जैविकी कृषि अनुसंधान केंद्र, ये जाखोड़ा गांव में खोला गया है जो कि आपका कोटा में पड़ता है। दोस्तों याद रखना, अच्छा क्वेश्चन है। और अगला क्वेश्चन है कि राजस्थान कृषि श्रमिक संबल मिशन के तहत भूमिहीन श्रमिकों को कृषि यंत्र खरीदने हेतु कितना अनुदान दिया जाएगा? तो याद रखना पांच हजार रुपए का अनुदान जो कि दिया जाएगा। और अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय जल पुरस्कार में राजस्थान का स्थान 2022 में जो दिया गया, इसमें राजस्थान का स्थान कौन सा रहा ये आपको बताना है। बोलेंगे सर दूसरा स्थान रहा है, ठीक है। और आगे बढ़े और अगले प्रश्न की बात करें तो सहरिया कथोड़ी और विशेष योग्य जनों को मनरेगा के तहत कितने दिन का रोजगार दिया गया? सहरिया कथोड़ी और विशेष योग्यजन को मनरेगा के तहत कितने दिन का रोजगार दिया गया? तो याद रखना 200 दिनों का रोजगार दिया। किस किस को दिया गया? सहरिया कथोड़ी और विशेष योग्य जनों को। अगला क्वेश्चन पूछा गया, राज्य में वर्तमान में दो सौ पचानवे वाटर ब्लॉक में से सुरक्षित ब्लॉक कितने हैं? 50 है, सैंतीस है, इकसठ है या निन्यानवे है? तो याद रखना सैंतीस ब्लॉक है दोस्तों, ठीक है। आपने ऑप्शन बी को चुना है, बिल्कुल आपका सही जवाब होगा। अगला क्वेश्चन है, सर्वश्रेष्ठ पुलिस थाना 2022 का जो है ना पुरस्कार किसे दिया गया, ये आपसे सवाल किया जा रहा है। यानी कि सर्वश्रेष्ठ पुलिस थाना 2022 में कौन सा रहा? तो जैतसर रहा, यानी कि ऑप्शन आपका ए है जो लॉक हो जाएगा फिलहाल के लिए। राज्य का हेल्दी गांव, देखिए दोस्तों याद रखना मैं गांवों के संदर्भ में आपको एक अलग से वीडियो दूंगा सेट एग्जाम के लिए। अगर आप सेट की तैयारी कर रहे हैं तो हमारी सेट की क्लासेस भी कंटिन्यू है। तो सेट एग्जाम के लिए मैं आज से दो तीन दिन बाद में ही दे दूंगा। विलेज, जो भी राजस्थान के विलेजेज है या फिर कह सकते हैं जो भी गांव है, प्रथम गांव, उसके संदर्भ में आपके सामने 15 से 20 प्रश्न बनते हैं जो कि बड़े कंफ्यूज करने वाले होते हैं, वो भी आपके सामने रखने वाला हूं। तो आप लोग जरूर हमारे साथ जुड़े रहिएगा। तो देखिए यहाँ पे जवानपुरा हो जाएगा, जवानपुर आपके जयपुर में स्थित है। राज्य का फर्स्ट ओडीएफ प्लस गांव कौन सा है? तो दोस्तों याद रखना जाहोता गांव है, यानी ऑप्शन डी आपका लॉक हो जाएगा, ये भी आपका जयपुर में स्थित है। आवाज दो अभियान का संबंध किस से है, यानी कि कौन सा विकल्प यहाँ पर आपका राइट हो जाए हो जाएगा। आप कहेंगे सर ऑप्शन सी है जो राइट होगा, महिला सुरक्षा से संबंधित है। ओके सर, और अगला क्वेश्चन पूछा जा रहा है महिलाओं की सुरक्षा से संबंधित ऐप कौन सा है? इनमें से वो कौन सा ऐप है जो महिलाओं की सुरक्षा से संबंधित है? आवाज दो ऐप है या इंदिरा शक्ति ऐप है या इनमें से कोई नहीं या एक व दो। तो हम लोग यूं कहें तो ऑप्शन डी आपका सही जवाब हो जाएगा कि एक व दो है जो सही होगा। आवाज दो ऐप भी है और इंदिरा शक्ति ऐप, दोनों के दोनों ऐप महिलाओं की सुरक्षा हेतु बनाए गए। राज्य का फर्स्ट आईपीडी जो टावर है ना वो कहाँ पर बनाया गया? ये आपके सवाई मान सिंह हॉस्पिटल में, यानी कि एसएमएस हॉस्पिटल में बनाया गया, ये जो जयपुर में, सॉरी, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, हृदय रोग संस्थान की स्थापना कहाँ पर की गई? ये भी शानदार क्वेश्चन है। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का जयपुर में ही की गई हृदय रोग संस्थान की स्थापना। और अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, आप कंपेयर नहीं कर सकते कि कहाँ से कहाँ तक प्रश्न पूछे जाएंगे करंट के, मैं तो नहीं कह सकते कि यहाँ से यहाँ तक, क्योंकि जो अभी वनरक्षक में पूछे गए ना प्रश्न वो पिछले बारह महीने के भी थे तो पिछले एक महीने का भी साथ में था। तो हाँ, कहा जाता है आजकल कि छः महीने का पढ़ लो, आठ महीने का पढ़ लो, कह सकते थे, लेकिन इस बार जो पूछे गए हैं वो तो है जो आ, कहीं से भी उठाकर पूछ लिए गए हैं। तो करंट का मतलब है कि आप एक साल का तो कवर करो ही करो, है ना, मिनिमम। तो आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ऑप्शन सॉरी बी हो जाएगा, बारह हो जाएगा, ठीक है। उड़ान योजना के तहत प्रति महिला प्रति माह कितने निःशुल्क सैनिटरी पैड जो है वितरित किए गए, तो बारह बारह वितरित किए जा रहे हैं। अगला क्वेश्चन है कि बाबा आमटे दिव्यांग विश्वविद्यालय कहाँ पर स्थित है, ये आपसे सवाल किया जा रहा है। तो राइट आंसर हो जाएगा बाबा आमटे दिव्यांग विश्वविद्यालय जयपुर में खोला जा रहा है। अगला क्वेश्चन है मल्टीपर्पज इंडो इंडोर स्टेडियम की स्थापना कहाँ पर की जाएगी? मल्टीपर्पज इंडोर स्टेडियम की स्थापना ये कहाँ पर की जाएगी, ये आपसे सवाल किया जा रहा है। तो राइट आंसर आप सभी का हो जाएगा टोंक में, है ना। ऑप्शन सी है जो आपका लॉक हो जाएगा, ऑप्शन सी को लॉक करेंगे क्योंकि टोंक में ये साढ़े सात करोड़ की लागत से बनने वाला है। और अगला क्वेश्चन पूछा जा रहा है, राज्य का प्रथम एजुकेशन हब की स्थापना कहाँ पर की गई, की जाएगी, है ना। तो राजस्थान में प्रथम एजुकेशनल हब की स्थापना जो है आपके जयपुर में ही की जाएगी, यानी ऑप्शन सी यहाँ पर भी आपका राइट हो जाएगा। और समरसता और सद्भाव पर शोध हेतु centre of excellence and research की स्थापना कहाँ पर की गई, ये आपसे सवाल किया जा रहा है। तो ये राइट आंसर होगा जोधपुर, मौलाना आजाद यूनिवर्सिटी, यानी ऑप्शन सी आपका लॉक हो जाएगा फिलहाल के लिए। और नेक्स्ट क्वेश्चन है Rajiv Gandhi college and innovation hub किस जिले में नहीं बनाया जाएगा? देखो अलवर में बनाया जाएगा, ठीक है, और सॉरी अलवर में नहीं बनाया जाएगा, बाकी जोधपुर, जयपुर और टोंक तीनों में बनाया जाएगा, जबकि अलवर में बिल्कुल भी नहीं होगा, ठीक है। आगे बढ़े और अगला प्रश्न कह रहा है कि राजीव गांधी सेंट्रल पार्क का निर्माण कहाँ होगा? राजीव गांधी सेंट्रल पार्क का निर्माण जो है ये आपके सवाई माधोपुर में होगा, यानी ऑप्शन बी आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है वैदिक गुरुकुल की स्थापना के लिए प्रस्तावित जिला कौन सा है? दोस्तों वैदिक गुरुकुल की स्थापना के लिए प्रस्तावित जो जिला है वो है बांसवाड़ा। याद रखना बांसवाड़ा बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है आपका ये। और अगला प्रश्न है बार काउंसिल ऑफ राजस्थान भवन का निर्माण कहां पर शुरू किया गया? बार काउंसिल ऑफ राजस्थान भवन का निर्माण जो है हाई कोर्ट जोधपुर में शुरू किया गया, यानी कि ऑप्शन ए आप सभी का लॉक हो जाएगा फिलहाल के लिए। और नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, centre of excellence for millets का निर्माण जो है ना, uh, यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? जयपुर होगा या बीकानेर होगा या फिर जोधपुर होगा या उदयपुर। तो जोधपुर को लॉक करेंगे, यानी ऑप्शन थ्री, ऑप्शन सी को लॉक किया है आप लोगों ने। और अगला question, centre of excellence for apiculture की स्थापना कहाँ पर की गई, ये आपसे सवाल किया जा रहा है। तो राइट आंसर आप सभी का हो जाएगा भरतपुर में इसकी स्थापना प्रस्तावित है, ठीक है। और अगला क्वेश्चन पूछा जा रहा है bio pesticide and bio agent integrated lab के लिए प्रस्तावित स्थान कौन सा है, ये आपको बताना है।
टोंक में है या फिर जोधपुर है या फिर जयपुर है या फिर डूंगरपुर है। तो हम यूँ कह सकते हैं कि यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए। और अगला प्रश्न कहा जा रहा है कि मनरेगा में कार्य दिवस की संख्या 100 दिवस को बढ़ाकर कितने दिन करने की घोषणा की गई है? तो याद रखना ये 125 दिन कर दी गई है। इसकी घोषणा कितने दिनों की कर दी गई है? 125 दिनों की कर दी गई है। और अगला क्वेश्चन है, राज्य में खेल के लिए Rajasthan high performance sports training and rehability rehabilitation centre budget 2022-2023 के अनुसार कहाँ खोला जाएगा? यहाँ पर ये रिहेबिलिटेशन है ना, रिहेबिलिटेशन है, याद रखना। सेंटर जो बजट 2022-23 के अनुसार कहाँ खोला जाएगा? तो राइट आंसर आप सभी का हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि जोधपुर में खोला जाएगा। अगला क्वेश्चन है, Nehru youth transit hostel and facilitation centre की स्थापना कहाँ पर की जाएगी? ये भी आपसे सवाल किया जा रहा है, जो कि ये बिल्कुल जहाँ तक हमें लगता है ये भी आपके लिए प्रश्न पूछे जाने की संभावना लगती है। तो उदयपुर हाउस कहाँ पर है? ये उदयपुर हाउस दिल्ली में, तो दिल्ली में ये है जो सेंटर की स्थापना की जाएगी। अगला क्वेश्चन है, बजट में वर्णित नवीन विज्ञान केंद्रों की स्थापना कहाँ की होगी, कहाँ होगी? देखिए बजट में वर्णित नवीन विज्ञान केंद्रों की स्थापना कहाँ पर होगी? देखो बीकानेर में होगी, ठीक है, एक बीकानेर तो है ही है, ठीक है, भरतपुर में भी होगी। तो इसका मतलब है जो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। बिल्कुल आसान सा सवाल था। और अगला क्वेश्चन कह रहा है, अगला क्वेश्चन कह रहा है robotics surgery and module modular operation theatre का निर्माण कहाँ किया जाना प्रस्तावित है? तो राइट आंसर आप सभी का हो जाएगा जयपुर में किया जाना प्रस्तावित है, यानी कि ऑप्शन डी आपका सही जवाब होगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है, मुख्यमंत्री अनुप्रति कोचिंग योजना के तहत वर्तमान में कितने विद्यार्थियों को लाभ दिया जाएगा? शुरुआत में दस हजार थे और अब है जो लास्ट में जाकर ये पंद्रह हजार विद्यार्थी ऐड करने की घोषणा कर दी गई है, यानी कि ऑप्शन बी आपका सही था। और अगला प्रश्न पूछा जा रहा है, सुमेर पब्लिक लाइब्रेरी का आधुनिकीकरण किया जाना प्रस्तावित है, यह लाइब्रेरी किस जिले में स्थित है? तो देखिए दोस्तों ये भी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, तो राइट आंसर आप सभी का हो जाएगा जोधपुर, यानी कि ऑप्शन ए आपका लॉक होगा। और अगला प्रश्न कह रहा है कि CM work from home job work योजना में कितनी महिलाओं को रोजगार उपलब्ध करवाएंगे? इस योजना के अंतर्गत कितनी महिलाओं को रोजगार उपलब्ध करवाया जाएगा? तो याद रखना बीस हजार महिलाओं को रोजगार उपलब्ध करवाया जाएगा, यानी कि बी ऑप्शन सही होगा। राज्य में वर्तमान में वाटर ट्रेन का रूट जो है ना वो कहां से कहां तक का है? राजस्थान में जो वर्तमान में वाटर ट्रेन का जो रूट है ना वो जयपुर से पाली है, यानी ऑप्शन सी आपका लॉक हो जाएगा दोस्तों। और अगला क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि गंगा कैनाल से संबंधित जानकारी के लिए कौन सा ऐप लॉन्च किया गया? देखिए गंगा कैनाल से संबंधित जानकारी के लिए कौन सा ऐप जो है लॉन्च किया गया? तो राइट आंसर हो जाएगा संदेश ऐप। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है आपका, ऑप्शन सी आपका लॉक हो जाएगा।
और नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वप्रथम सजावटी मछली परियोजना राजस्थान में कहाँ शुरू की गई? ये भी तो इंपॉर्टेंट प्रश्न है। राइट आंसर हो जाएगा बीसलपुर बांध, ठीक है, कौन सा हो जाएगा? बीसलपुर बांध को लॉक करेंगे, यानी ऑप्शन ए आपका सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न कह रहा है, Rajiv Gandhi scholarship for academic excellence कब आरंभ हुआ? हालांकि ये प्रश्न थोड़ा सा जरूर पुराना लगता है और पुराना ही है, क्योंकि 5 अक्टूबर 2021 को हुआ ये। ऑप्शन सी आपका राइट हो जाएगा। और थोड़ा सा पुराना प्रश्न है, अगर आप इसको इग्नोर भी करना चाहें तो कर सकते हैं। राज्य की प्रथम I am शक्ति वॉल कहाँ बनाई गई? तो ध्यान रखना दोस्तों, बीकानेर में बनाई गई। ऑप्शन डी आपका सही जवाब है यहाँ पर। और अगला क्वेश्चन है, हाल ही में महाराणा प्रताप और गुरु वशिष्ठ पुरस्कार की राशि जो है ना 1 लाख से बढ़ा ली गई है, और बढ़ाई है तो कितनी बढ़ाई है आपसे सवाल किया जा रहा है, तो 5 लाख रुपए बढ़ा ली गई, यानी ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा प्यारे साथियों। ऑप्शन सी को लॉक कराया आप लोगों ने। और अगला क्वेश्चन है, मनरेगा के तहत 100% महिला मेट वाला पहला जिला कौन सा है? मनरेगा के तहत 100% महिला मेट वाला पहला जिला जो है ना कौन सा है? तो कई मरतबा हम लोगों ने बात करी है, भीलवाड़ा, ठीक है, तो ऑप्शन बी आपका राइट हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन है, स्कूल शिक्षा रैंकिंग जून 2022 के आधार पर प्रथम, द्वितीय और प्रथम और द्वितीय स्थान पाने वाले जिलों का समूह यानी कि जिला युग्म आपको बताना है, और राइट आंसर आप सभी का हो जाएगा गंगानगर और चूरू, जो कि बीकानेर के ही है, जो बीकानेर संभाग के ही दोनों जिले हैं, गंगानगर और चूरू, यानी ऑप्शन बी आपका राइट हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन कह रहा है कि बजट घोषणा के अनुसार मुख्यमंत्री चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना की बीमा राशि 5 लाख से बढ़ाकर कितनी कर दी गई है? बजट घोषणा के अनुसार मुख्यमंत्री चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना की बीमा राशि जो है 5 लाख से बढ़ाकर 10 लाख रुपए कर दी, यानी कि ऑप्शन बी आपका राइट आंसर होगा, ठीक है। और अगला क्वेश्चन यूं कह रहा है कि स्टेट रोड सेफ्टी इंस्टीट्यूट की स्थापना कहां की गई, की जाएगी? जोधपुर, अजमेर, जयपुर या बूंदी? राइट आंसर आप सभी का हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि जयपुर में की जाएगी, ठीक है। ये अच्छा प्रश्न है और प्रश्न आने की भी संभावना ऐसी लगती है। और अगला क्वेश्चन कह रहा है कि बजट के अनुसार सावित्रीबाई फूले वाचनालय की स्थापना किस स्तर पर की जानी प्रस्तावित है? तो राइट आंसर आप सभी का हो जाएगा जिला स्तर, ठीक है, यानी कि ऑप्शन सी आप सभी का यहाँ पर भी लॉक हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन कह रहा है अठारहवां राष्ट्रीय भारत स्काउट गाइड का आयोजन कहाँ होगा, कहाँ हुआ, ये आपसे अगर पूछा जाए तो आपको याद रखना है पाली में हुआ है ना, कहाँ हुआ ऐसे आप लोग इसको पढ़ेंगे, कहाँ पर हुआ, रोहित में हुआ, याद रखना। और अगला क्वेश्चन है, पेट्रोलियम केमिकल का पेट्रोकेमिकल इन्वेस्टमेंट PCPIR की स्थापना जो है ना कहाँ पर की जा रही है? तो पचपदरा में की गई दोस्तों, ठीक है, पचपदरा में आ, ये इसका वर्क रनिंग मोड में है। तो पचपदरा कहाँ पर पड़ता है आप सभी को पता है, बाड़मेर में, जहाँ पर रिफाइनरी भी है। और अगला क्वेश्चन कह रहा है ई वेस्ट रिसाइकिल रिसाइकल पार्क कहाँ स्थापित किया जाना प्रस्तावित है? तो ये आपके जयपुर में प्रस्तावित है, याद रखना कहाँ पर है, ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन कह रहा है मुख्यमंत्री कृषक साथी योजना के अंतर्गत कुल कितने मिशन प्रारंभ किए गए हैं? मुख्यमंत्री कृषक साथी योजना के अंतर्गत कुल कितने मिशन प्रारंभ किए गए हैं? तो याद रखना 11 मिशन प्रारंभ किए गए हैं। आपने ऑप्शन ए को चुना है तो बिल्कुल आपका सही जवाब हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन कह रहा है कि असंगत युग्म को पहचानना है आपको, ठीक है, हाँ असंगत युग्म को पहचाना। देखिए प्रस्तावित जिला पूछा है, संस्थान और प्रस्तावित जिला, जैसे आयुर्वेद कॉलेज अजमेर में प्रस्तावित देर का है, जबकि ये गलत है। असंगत पहला ही पहला असंगत है आपका ऑप्शन ए है जो राइट होगा यहाँ पर, क्योंकि आयुर्वेद कॉलेज जो है जोधपुर में प्रस्तावित है, ठीक है। आयुर्वेद नर्सिंग कॉलेज भरतपुर में प्रस्तावित, यूनानी महाविद्यालय टोंक में प्रस्तावित, नवीन डेंटल कॉलेज जोधपुर में सही है। तो आपका राइट आंसर ऑप्शन होगा ए। और अगला क्वेश्चन कह रहा है कि मल्टी सेक्टर्ड इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स की स्थापना जो है ये कहाँ पर होने वाली है? भिवाड़ी अलवर में, जोधपुर और भीलवाड़ा में, किशनगढ़ और अलवर में, और सलारपुर यानी कि भिवाड़ी और बोरानाडा में। तो राइट आंसर आपका यही होगा ऑप्शन डी। बोरानाडा कहाँ पर पड़ता है सभी को पता है कि बोरानाडा जो है जोधपुर में पड़ता है। तो आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी। और नेक्स्ट क्वेश्चन को देखें तो नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि सेवांजलि कार्यक्रम है, सेवांजलि कार्यक्रम है स्कूल शिक्षा से संबंधित है, धार्मिक स्थल के निर्माण से संबंधित है, निःशुल्क तीर्थ यात्रा कार्यक्रम नहीं। मुख्यमंत्री गहलोत जी को मिले तोहफों की नीलामी जो है ना, ये सेवांजलि कार्यक्रम इसका नाम रखा गया है, सेवांजलि कार्यक्रम। ठीक है दोस्तों, याद रखना ये अच्छा प्रश्न है। और अगला क्वेश्चन यूं कहा जा रहा है कि जोधपुर जलापूर्ति परियोजना किसके सहयोग से प्रारंभ हुई? जोधपुर जलापूर्ति परियोजना जो है किसके सहयोग से? तो एडीबी के सहयोग से प्रारंभ हुई, यानी कि ऑप्शन बी आपका सही जवाब होगा। और अगला क्वेश्चन कह रहा है सुरक्षा सखी के संबंध में असत्य नहीं है। देखो सवाल को ध्यान से पढ़ो, असत्य नहीं है। इसके तहत पैंतीस हजार महिला सुरक्षा सखी बनी है, ठीक है। तो आ, महिलाओं को असुरक्षित रोजगार देने हेतु यह योजना प्रारंभ हुई है। इसका संचालन राजीव के द्वारा किया गया है। इसका उद्देश्य महिला अपराध में कमी लाकर इनकी सहायता करना है। तो यहीं पर यही जो है ये ऑप्शन डी आपका सही होगा, क्योंकि क्या पूछा है, सुरक्षा सखी के सखी के संबंध में असत्य नहीं है। तो ये असत्य नहीं है क्यों, क्योंकि ये सत्य है भैया, है ना। ये जो सुरक्षा सखी जो योजना है ना, इसका सिर्फ एक ही उद्देश्य, बाकी ये तीनों के तीनों नहीं है, याद रखिएगा। अगला प्रश्न कह रहा है कि विशेष योग्यजन आयोग के आयुक्त कौन है? तो याद रखना दोस्तों, विशेष योग्यजन आयोग के आयुक्त जो है उमाशंकर शर्मा है।
अगला क्वेश्चन है, ई जन स्वास्थ्य ऐप संबंधित है। ई जन स्वास्थ्य ऐप जो है ये किससे संबंधित है? तो याद रखना निरोगी राजस्थान अभियान से संबंधित है, यानी ऑप्शन डी आपका लॉक हो जाएगा प्यारे साथियों। अच्छा प्रश्न था आपका। और अगला क्वेश्चन कह रहा है ई दाखिल पोर्टल संबंधित है। ई दाखिल पोर्टल जो है ना किससे संबंधित है? याद रखना ये उपभोक्ता शिकायत से संबंधित है, यानी ऑप्शन बी यहाँ पर भी आपका सही जवाब होगा। और माई बुक लो ऐप ये, ये काफ़ी पुराना प्रश्न कह सकते हैं, है तो 2022 का ही, लेकिन ध्यान रखना महाविद्यालयों में अध्ययन सामग्री से संबंधित, यानी ऑप्शन सी आपका सही जवाब होगा। देखिए बाबा आमटे विश्वविद्यालय का निर्माण कहाँ होगा जो दिव्यांगों के लिए उच्च शिक्षण का कार्य करेगी? ये हम लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, जयपुर में इसकी स्थापना होगी। और अगला प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है कि पेयजल सुनिश्चित करने के लिए सालगांव बांध का निर्माण किया जाएगा, ठीक है। और ये बांध कहाँ पर अवस्थित है? तो याद रखना सालगांव सिरोही में है। कहाँ पर है दोस्तों? सिरोही साल। याद रखना सिरोही साल, बस ये सिंपल सा लॉजिक है याद रखने का, सिरोही साल। अगला क्वेश्चन है, किस योजना के तहत 1.33 करोड़ चिरंजीवी परिवारों की महिला मुखियाओं को निःशुल्क स्मार्टफोन दिए जाएंगे? तो ये योजना का नाम है मुख्यमंत्री डिजिटल सेवा योजना, यानी कि ऑप्शन ए आपका राइट हो जाएगा प्यारे साथियों। अगला क्वेश्चन कह रहा है सैनिक कल्याण भवन का निर्माण कहां पर किया जाएगा? सैनिक कल्याण भवन का निर्माण कहां पर किया जाएगा? ये दोस्तों जयपुर में किया जाएगा, यानी ऑप्शन सी आपका लॉक होगा। और अगला क्वेश्चन है नागरिक सुरक्षा प्रशिक्षण संस्थान के लिए प्रस्तावित है। नागरिक सुरक्षा प्रशिक्षण संस्थान के लिए जो प्रस्तावित है ना वो है दौलतपुरा गांव, जो कि जयपुर में है। ऑप्शन ए आपका राइट हो जाएगा, ठीक है। और अगला प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है कि असंगत युग्म को आपको पहचानना है। देखिए दोस्तों राजकीय जनजाति बालिका आश्रम सात छात्रावास बांसवाड़ा, ये गलत है। एससी बालिका छात्रावास जो है जो है ये उज्जैन भरतपुर में है, ये सही है। देवनारायण बालिका छात्रावास बेंगू चित्तौड़गढ़ सही है। देवनारायण बालक छात्रावास खुरी कला दौसा में सही है। तो ये आपका ऑप्शन ए जो है गलत है, क्योंकि बांसवाड़ा में नहीं है ये जनजाति बालिका आश्रम छात्रावास, ये डूंगरपुर में याद रखना, डूंगरपुर के मेवाड़ा में स्थित याद रखिएगा। अगला प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है दोस्तों, और ये कह रहा है इंटीग्रेटेड इंटर बस टर्मिनल के निर्माण के लिए कौन सा जिला जो है इसमें सूचीबद्ध है, यानी कि प्रस्तावित है? तो याद रखना जयपुर जिला है, ठीक है। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, और ये सवाल यूं पूछा जा रहा है झालाना की तर्ज पर बॉटनिकल गार्डन कहां स्थापित नहीं किया जाएगा? ठीक है दोस्तों, ये आपका सत्तरवां प्रश्न है। कितना है आज की क्लास का? सत्तरवां प्रश्न है। उम्मीद करूंगा आपको ये क्लास बहुत शानदार लगी होगी। सुपर फास्ट करिए ना। तो अलवर है जो इसमें शामिल नहीं है, जोधपुर में लगाया जाएगा, जो बीकानेर में भी लगाया जाएगा, कोटा में भी लगाया जाएगा, जबकि अलवर में नहीं लगाया जाएगा। आगे बढ़े और अगले प्रश्न की बात करें तो अगला प्रश्न कह रहा है वागड़ टूरिस्ट सर्किट का संबंध किससे है? तो याद रखना वागड़ टूरिस्ट सर्किट का संबंध है बांसवाड़ा और डूंगरपुर से। याद रखिएगा दोस्तों, किससे है? बांसवाड़ा और डूंगरपुर से है। कई बार आपको कंफ्यूज करने वाला, ये कंफ्यूजन में रखने वाला सवाल है, सही देखें तो। बांसवाड़ा प्रतापगढ़ भी ऑप्शन में दे रखा है, बांसवाड़ा उदयपुर तो ठीक है हम लोग इससे हट जाते हैं, डूंगरपुर प्रतापगढ़ भी दे रखा है तो यहाँ पर भी हम लोग कंफ्यूज होते हैं। लेकिन याद रखना वागड़ टूरिस्ट सर्किट का संबंध है बांसवाड़ा डूंगरपुर, बांसवाड़ा डूंगरपुर है ना, बांसवाड़ा डूंगरपुर। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, याद रखना वाड़ा ड़ जो भी आ रहा है ना, ड़ से ही आपको याद रखना है, ठीक है, डूंगरपुर बांसवाड़ा, ठीक है। अगला प्रश्न है बजट 2022-23 में पर्यटन कोष की राशि जो है ना कितनी की गई थी? याद रखना 1000 करोड़ की राशि की गई थी स्वीकृत, ठीक है। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है और यूं पूछा जा रहा है सिंथेटिक एथलेटिक ट्रैक का निर्माण कहां पर किया जा रहा है, ये आपसे सवाल किया जा रहा है। तो ये उदयपुर में भी किया जा रहा है तो उदयपुर में भी किया जा रहा है, यानी ऑप्शन थ्री, ऑप्शन सी को आप लोग लॉक कर रहे हैं। और अगला प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है ब्रिज कोर्स के बारे में सत्य कथन कौन सा है? यह कक्षा एक से पाँच तक है। कोविड नाइन्टीन में आ, हुई पढ़ाई के नुकसान की भरपाई हेतु प्रारंभ, इसकी अवधि तीन माह है, प्रथम चरण जुलाई अक्टूबर तक है। देखो इसमें सिर्फ और सिर्फ दो और तीन जो है ना ये आपके सही है, आ, बाकी अगर कक्षा की बात करें तो ये एक से आठ तक है, ध्यान रखना, ठीक है। तो दो और तीन जो है ये सही है, यानी ऑप्शन बी आपका सही आंसर हो जाएगा। और अगला प्रश्न पूछा जा रहा है, ये भी रहने देते हैं, इसको भी इसको करते हैं हम लोग, है ना। ये सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है कि जागृति बैक टू वर्क योजना के संदर्भ में असत्य कथन कौन सा है, ये आपसे सवाल किया जा रहा है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा जल्दी से आपको बताना है। देखो जागृति बैक टू वर्क योजना के संबंध में असत्य जो कथन है ना, एक और दो असत्य है, बाकी ये दोनों सही है, है ना, तीन और चार बिल्कुल है जो सही है, याद रखना। ये अच्छा प्रश्न था आपका। अगला क्वेश्चन है अभय कमांड सेंटर कहां पर स्थित है? तो सभी जिला स्तर पर ये स्थित है, कहां पर है? सभी जिला स्तर पर, यानी सी ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। सरिता मोर किस खेल से संबंधित है दोस्तों? सरिता मोर जो है ये कुश्ती खेल से संबंधित, यानी ऑप्शन बी आपका लॉक हो जाएगा, ठीक है। और अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, Rajiv Gandhi knowledge service and innovation hub का निर्माण कहां पर किया जा रहा है? यानी कि तीन जिलों में किया जा रहा है। कितने जिलों में? तीन जिलों में। तो कहां पर कहां पर किया जा रहा है? जयपुर में, कोटा में, जोधपुर में, यानी ऑप्शन डी आपका लॉक हो जाएगा। फिर साथियों अच्छा प्रश्न था। और अगला क्वेश्चन है सीएम राजस्थान आर्थिक सलाहकार परिषद के अध्यक्ष जो है ना वो कौन है? तो वो है अरविंद मायाराम, है ना। जल्दी से बताइए आंसर क्या होगा।
सॉरी, अब अरविंद मायाराम उपाध्यक्ष है, याद रखना, अरविंद मायाराम अब उपाध्यक्ष है और अध्यक्ष जो है वो मुख्यमंत्री अशोक गहलोत स्वयं है, ठीक है, याद रखना। अगला प्रश्न है, इक्कीसवां राष्ट्रीय पैरा तैराकी चैंपियनशिप 2022 का आयोजन कहाँ हुआ? ये आपसे सवाल किया जा रहा है, तो याद रखना उदयपुर में हुआ दोस्तों। ऑप्शन सी को आप लोगों ने लॉक कराया। अच्छा प्रश्न है। हम लोगों ने अब ये इक्यासीवा क्वेश्चन पढ़ा है दोस्तों, 81 क्वेश्चन पढ़ लिए हैं। टाइम हुआ है हमारा 25 मिनट और एक मैं आपसे सवाल पूछूंगा, ये भी रह गया सवाल। देखो इसका आंसर याद रखना, राजस्थान ई गवर्नेंस अवार्ड विजेता डॉक्टर ओम प्रकाश ने कौन सा ऐप बनाया था? याद रखना किसान साथी पोर्टल ऐप बनाया था, ठीक है, किसान साथी पोर्टल ऐप बनाया था, याद रखना। मैं एक आपसे सवाल पूछूंगा जिसका आंसर आपको देना है बाहर आके कमेंट सेक्शन में, ठीक है। उम्मीद करूंगा आप लोग जरूर इसका जवाब देंगे। राजस्थान निक्षय संबल योजना का संबंध किससे है? टीबी रोगियों से, मृदा स्वास्थ्य से, आ, स्वास्थ्य से देने से, या फिर विभिन्न योजनाओं का लाभ लेने से, या महिला सशक्तिकरण। तो इसका आंसर आप लोगों को बताना है बाहर आके कमेंट सेक्शन में। उम्मीद करूंगा आप सभी इसका जवाब देंगे ही देंगे, है ना। और क्लास कैसी लगी आप लोग हमें कमेंट करके बताएं। उम्मीद करूंगा कि यहाँ से आपके लिए सवाल भी बने अपने एग्जाम में। और रही बात आपको इसकी पीडीएफ जो है मैंने आपको बताया, आप अगर गूगल पर जाकर लिखते हैं दुनियापुर डॉट कॉम, ठीक है, या तो आप दुनियापुर डॉट कॉम लिख दो या फिर RajasthanClasses डॉट इन लिख दो, कुछ भी लिख लीजिएगा, आपको इसकी पीडीएफ तो वैसे प्रॉपरली इसकी पीडीएफ आपको मिलेगी दुनियापुर डॉट कॉम पर। आप अगर लिखते हैं गूगल में जाकर दुनियापुर डॉट कॉम और वहाँ पर जाकर लेटेस्ट पोस्ट में जाओगे तो आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी, ठीक है। तो आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। जय हिंद, वंदे मातरम।